चंदिगड मनाली नैशनल हाईवे सुंदर नगर के नरेश चौक पर कारचालक महिला ने स्कूटी को टक कर मार दी स्कूटी चौलक और एक अन्य सवारी गंभी रूप से घायल हो गए हैं स्थानी लोगों की मदद से स्कूटी पर सवार दोनों यूवकों को स्थानी अस्पिताल सुंदर नगर में भर्ती करवा दिया गया है जहां पर उनका उपचार जारी है वहीं घटना का पता चलते ही पुलिस घटना स्थल पर पहुंची और तमाम सबूत एक अत्रित करके मामले की छान बीन करने में जुड़ गई है डियस्पि सुंदर नगर दिनेश कुमार ने बताया कि बयान दर्श करके आगामी कारवाई अमल में लाई जा रही है स्कोटी पर सवार दोनों युवक कपाही क्षेतर के बताय जा रहे हैं वहीं क्षेतर के जनता का कहना है कि अगर नरेश चौक पर पुलिस के जवान तैनात कर दिये जाएं तो एक तो वहाँ पर यातायाद विवस्था भी बनी रहेगी और दुरगटना घटित होने का भी आंदेशा नहीं रहेगा दिवेह माचल टीवी के लिए सुन्दर नगर से जस्वीर सिंग की रिपोर्ट